हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? आज मैं लेके आया हूं आप लोगों के लिए yuoto thanos vape, जिसमें आते हैं 5000 puffs. तो ये एंड हो चुका है, अब इसके बाद हमें इसे रिफिल करना है। कैसे करेंगे? अभी ये जो नए वाले आ रहे हैं डिस्पोजेबल, इनको रिफिल नहीं किया जा सकता, ये यूज एंड थ्रो होते हैं, बट अपन इसको भी रिफिल करेंगे। तो आज मैं बताऊंगा कि कैसे कैसे इसको रिफिल करना है, कैसे कैसे इसका प्रोसेस होगा, कितना आपको मतलब कितना आपको इसमें जो इसका फ्लेवर होता है वो डालना है, कितना नहीं डालना है, ये सब कुछ मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो वैसे तो ये देखो Smoke तो दे रहा है, बट वो जो फ्लेवर टेस्ट है वो ख़त्म हो चुका है इसका, बाकी इसका पफिंग चालू है। तो आप लोग बस ये देखना और सपोर्ट करना इसको कि ये थैनोस पफ है। और ये देखो बहुत अच्छी लुकिंग आती है इसकी साइड में से, और इसके 5000 puffs होते हैं, ये रिचार्जेबल होता है। यहाँ से इसको अपन यहाँ से इसको ओपन करेंगे और फिर इसमें डालते हैं। ये इसकी एक लाइटिंग होती है, दिखी होगी आप लोगों को कि जब भी आप Smoke लेते हो तो ये लाइटिंग जल जाती है ऑटोमेटिकली। और इसी के पास में एक छेद होता है जिससे एयर पास होती है, इस एयर के थ्रू ही Smoke बनता है। चलो स्टार्ट करते हैं। मैं इसको आपको बताता हूँ कि इसको कैसे ओपन करना है और किधर से ओपन करना है। वैसे तो ये नीचे से भी ओपन हो जाता है, अगर कोई करना चाहता है तो वो यहाँ से भी हो जाएगा, बट हम इसको यहाँ से ओपन करेंगे। थोड़ा सा हमें इसको यहाँ इस साइड से अपने को पुश करना होगा। ये वाला इसका यहाँ से एरेज करोगे तो आप बिल्कुल भी नहीं होगा, इधर से करोगे हल्के से मैं ही। वैसे तो मैंने क्या इसको ओपन कर रखा है इसलिए एक बार में ही हो गया, पर आप लोग करोगे जब स्टार्टिंग में डिस्पोजेबल को तो वो नहीं होगा। रिफिल वाला तो जल्दी इजीली हो जाएगा, बट ये नहीं होगा। तो इसके अंदर आती है एक ये, इसको मैंने साफ़ कर लिया। वैसे ये गंदी हो जाती है क्योंकि अपन बार बार एयर लेते हैं, उसकी वजह से ये गंदी हो जाती है। तो इसको या तो वाटर से या फिर किसी भी चीज़ से आप साफ़ कर सकते हैं। फिर आता है इसमें ये, तो इसके अंदर अपनी ये हल्का रबड़ सा इसका लॉक होता है और इसके अंदर है ये रुई। तो हमें सिर्फ इसके अंदर रिफिल करना है, वो मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है और क्या करना है। तो इसमें जो पहले फ्लेवर था वो था स्ट्रॉबेरी पीच आइस, अब वो ख़त्म हो गया है तो हम नया लेके आए हैं। अल फकारी का है ये, अल फकारी का है डबल एप्पल आइस। तो आज अब इसमें हम ये चेंज करके ये डालेंगे, तो देखो कैसे होता है। ये इस टाइप की बोतल आती है, ये फ्लेवर बोतल होती है, इसमें अपने को जूस है अल्फकारी डबल एप्पल का अल्फकारी वाला। इसमें है नॉन टार, नॉन तंबाकू, नॉन निकोटीन और नो can carbon मोनोऑक्साइडेड है ना। तो फटाफट से इसको ओपन कर लेना है अपने को। और ये जैसे इसका लॉक टूट जाएगा, ये ढक्कन अलग हो गया, ये लॉक टूट के अलग हो जाएगा, फेंक दो इसको।
अब ये जो है रुई, इसके आसपास इसका जो रुई वो है, उसमें अपने को ये छेद करना है क्या यार इसमें? शायद छेद करना पड़ेगा, रुको एक मिनट वेट करना पड़ेगा। तो देना, पिन देना। तो हमें इसमें छेद करना होता है, वो मैंने छेद कर लिया है। और अब इसमें जैसे ये देखो, ये बूंद बूंद सी निकलेंगी, ऐसे चारों तरफ भर देना है इसको। दो तीन बूंद ये बीच में से एक वो होता है गोल सा, इसके अंदर भी डालनी है अपने को, ज़्यादा नहीं, बस दो तीन बूंद। और थोड़ा सा वेट करना है कि ये पूरा नीचे तक चला जाए। इसमें जो रुई है वो कॉटन है, जिसने सारा फ्लेवर सोख लिया है और हम धीरे धीरे और भी डाल रहे हैं तो वो भी सारा सोखती जा रही है। तो धीरे धीरे डालना है, ऐसा नहीं कि आपने एकदम से ही सारा फ्लेवर डाल दिया हो। अब ये एक तरह से रेडी हो चुका है, आप इसको चाहो तो यूज़ कर सकते हो। और ये था अल फाकरी का, फकारी नहीं था, फाकरी था। तो बस अब हमें इसमें कुछ नहीं करना, एक बार और डालते हैं फ्लेवर और अब इसको रख देते हैं। और इसके बाद फाइनली अपना इसका वापस से लॉक लगाना है। हम्म, ये लॉक ये लॉक ऐसे लगेगा इसमें पुश करके, और वापस से इसी को फिट करना है अपने को। हम्म तो ये हो गया है फाइनली रिफ़िल और हम इसे वापस से यूज़ कर सकते हैं। तो मैं भी आपको बताता हूँ कि कैसे इसको वापस से यूज़ करना है। थोड़ी देर इसको शेक कर लेते हैं कि कुछ भी रह गया होगा वो ऊपर नीचे। तो फाइनली ये शेक पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब हमें इसको एक बार यूज़ करके देख लेना चाहिए कि ये क्या रिज़ल्ट देता है और कैसा इसका टेस्ट होता है। मैंने भी अभी फर्स्ट टाइम मैंने फर्स्ट टाइम ही ये यूज़ किया है और फर्स्ट टाइम अब ये सेकंड फ्लेवर यूज़ कर रहा हूँ। तो देखता हूँ। अभी तक Smoke बन नहीं रहा, अभी तक इसमें Smoke बना नहीं है, वो फ्लेवर भी नहीं आया। थोड़ी देर और वेट करते हैं इसको शेक करने के बाद, फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसमें फ्लेवर बना है या नहीं बना। तो फाइनली हमारा hukka पूरा रेडी हो चुका है। इसका फ्लेवर भी मैंने टेस्ट किया, बहुत अच्छा आ रहा है। मैं ज़्यादा hukka लेता नहीं हूँ, इसलिए Smoke ज़्यादा लूँगा नहीं अंदर, बट हाँ बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है इसका अभी। डबल लिपर फ्लेवर है। तो भाई ये है इसका सही तरीका जिससे इसको हम रिफ़िल कर सकते हैं।